हलो फ्रेंज मैं हुआ आपका दोस्त विके और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एंटेपिसी जॉब चलिए देखते हैं तो ऐसे उमिद्वार जिन्होंने इलेक्ट्रिशन, फीटर, स्क्रेटरियन, असिस्टेंट और कारपेंटर जैसे ट्रेट्स में आईटियाई किया है उनको या उनके लिए आपरेंटिस करने का एक सुन्धरा आवसर भारा सरकार द्वारा दिया जा रहा है एनेच्पीसी लिमिटेड द्वारा आपरेंटिस के लिए कुछ पद निर्धारित किया गया है जिसमें इलेक्ट्रिशन, फीटर, कोपा, जैसे उमिद्वार इस पद हेतु आवेदन आमंत्रित कर सकते हैं एनेच्पीसी लिमिटेड यह भारत सरकार का एक उपक्रम है जिन्हें भारत सरकार द्वारा संचालित किया जाता है तो देखते हैं कि इस पद के लिए या निम्न पद के लिए कौन-कौन सी अट्रेट्स में आवेदन आमंत्रित किये गये हैं तो इलेक्रिस्चन से जो व्यक्ति ITI किया है वह इस पद के लिए फोर्म भर सकता है यह दस पद पर अपरिंटिस आपको सासंद्वारा कराया जाएगा जिसकी योग्यता ITI इलेक्रिस्चन से उतीर्ण होना अनिमार्य है प्लंबर के लिए दो पद निधारित है फिटर के लिए दो पद सेक्रेटरियन असिस्टेंड के लिए चार पद और कारपेंटर के लिए एक पद इस प्रकार से 19 पद के लिए अपरेंटिस होना है जो भी उमिद्वार निम्नांकित योग्यता रखता है या आई टियाई होल्डर है वह इस अपरेंटिस के पद के लिए अपना आवेदन कर सकता है आवेदन करने के लिए आपको जो आयू सिमा है अगर मैं उनकी बात करू तो ऐसे उमिद्वार जिनकी आयू सिमा निम्नतम 18 वर्ष और अधिक्तम 30 वर्ष का है वह इस पद के लिए आवेदन कर सकता है ऐसे उमिद्वार जो ST, LC, OBC के अंतरगताता है उनके लिए आयू सिमा में सासन द्वारा छूट प्रदान किया गया है ST और HC का जो वर्ष के उमिद्वार है उनके लिए पांच वर्ष की छूट दिया गया है और OBC वर्ष के लिए तीन वर्ष की छूट का प्रावधान किया गया है और ऐसे कंडिडेट जो PWD के अंतरगत आता है उनके लिए 10 वर्ष की छूट का प्रावधान दिधारित किया गया है इस अपरेंटिस में आपको सासन द्वारा पर मन्थ के हिसाब से सेलरी भी दिया जाता है यह बहुत ही अच्छा है क्योंकि अपरेंटिस करने के बाद आपको उस विभाग या उस अधिनस्त जो विभाग है उसमें आपको जौब मिलने की संभावना है बहुत अधिक रहती है या भी आप apprentice करने के बाद किसी दूसरी सेक्टर में apply करेंगे तो आपको जल्दी जवाब मिलती है इसलिए ITI डिप्लोमा वाले जितने भी परिछार्थी है या उम्मिद्वार है अगर उनके पास apprentice का certificate हो तो उन्हें जवाब हासिल करने में आसानी होती है यह वीडियो आपको कैसा लगा प्लेज कॉमेंट बॉक्स पर कॉमेंट कीजिए और ऐसे ही जौब से समबंधित किसी भी वीडियो की अगर आपको जरूरत है तो प्लेज हमारे इस YouTube चैनल 36 गर जौब को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम आपके लिए 36 गर और केंद्र सरकार क की उन तमाम वेकिंसियों की जानकारी इस YouTube चैनल के माध्य हम से दे सकी थैंक यू